Hello friends, welcome to our YouTube channel Studykar. तो सामान्य हिंदी की जो लगातार सीरीज चल रही थी उसमें हम आज का जो हमने टॉपिक रखा है वो है प्रत्यय, उसका परिचय और उसके प्रकार। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने उपसर्ग के परिचय और उसके प्रकार को डिस्कस किया था। अगर आपने अभी तक वो वीडियो लेक्चर नहीं देखा है तो ज़रूर देखें। और अब हम देखते हैं प्रत्यय कहलाते क्या हैं। प्रत्यय का मतलब होता है ऐसे शब्द जिनका स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता है। मतलब ऐसे शब्द होते हैं जिनका स्वतंत्र रूप से कोई अस्तित्व नहीं है, कोई अर्थ नहीं है उनका, लेकिन वे दूसरे शब्द के बाद लगकर उनका अर्थ बदल देते हैं। प्रत्यय ऐसे शब्द हैं जिनका स्वतंत्र कोई अस्तित्व नहीं होता है, लेकिन वो दूसरे शब्द के बाद में लगकर, यानी पीछे लग करके और उसका अर्थ बदल देते हैं। क्या कहलाते हैं? प्रत्यय। कभी-कभी प्रत्यय लगने से अर्थ में कोई बदलाव भी नहीं होता है। कभी-कभी क्या होता है कि प्रत्यय लग भी जाता है और उसमें कोई बदलाव भी नहीं होता है, तो ये भी कंडीशन बन सकती है। तो प्रत्यय जो है ये पीछे लगते हैं, बाद में लगते हैं, और उपसर्ग किसी शब्द के पहले लग करके अर्थ बदल रहे थे और प्रत्यय किसी शब्द के बाद में लग करके उसका अर्थ बदलते हैं। जैसे हम एक उदाहरण देखते हैं। उदाहरण है हमारा भूल धन अक्कड़। ठीक है, भूल धन अक्कड़ तो हो जाएगा हमारा क्या? भुलक्कड़। ठीक है, भूल शब्द अलग है, अक्कड़ अलग है, जब ये दोनों मिल गए तो इसका अर्थ हो गया भूलने वाला। ठीक है, अब हम देखते हैं प्रत्यय के भेद। प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं? तो प्रत्यय मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। अब इसमें आपने कई बुक में देखा होगा अलग-अलग बताए गए हैं, हिंदी के प्रत्यय, संस्कृत के प्रत्यय, तो वो सब इसी के अंतर्गत आते हैं। दो ही हैं, कृत और तद्धित। तो प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। अब ये दोनों को हम डिटेल से समझेंगे, क्या है कृत प्रत्यय और क्या है तद्धित प्रत्यय। तो कृत प्रत्यय क्या कहलाते हैं? ऐसे प्रत्यय जो क्रिया धातु रूप के बाद लगते हैं तथा लगने से दूसरे शब्दों की रचना हो जाती है। इन प्रत्ययों के योग से जो शब्द बनते हैं उन्हें कृदंत प्रत्यय कहते हैं। अब हमें समझना है कि कृत प्रत्यय क्या है। जो किसी धातु रूप के बाद, किसी धातु रूप के बाद लगते हैं और उसका अर्थ बदल दें। मतलब कोई धातु है, क्रिया धातु है और उसके बाद लगते हैं और उसका अर्थ बदल दें, तो वो क्या कहलाते हैं? कृत प्रत्यय। जैसे हम एक उदाहरण देखते हैं। उदाहरण है तैर धन आक।
तो यहाँ पर तैर जो है ये धातु रूप है और आक प्रत्यय है, तो बना कौन सा शब्द? तैराक। तो देखें यहाँ ये धातु रूप है और ये प्रत्यय लगा हुआ है, तो बना कौन सा शब्द? तैराक। तो ऐसे जो प्रत्यय बने वो कहलाते हैं कृत प्रत्यय। कृत प्रत्यय भी पांच प्रकार के होते हैं। कृत प्रत्यय, कर्मवाचक कृदंत और करणवाचक कृदंत कहते हैं, भाववाचक कृदंत कहते हैं और क्रियावाचक कृदंत। तो पांच प्रकार के होते हैं कृत प्रत्यय। कृतवाचक कृदंत, कर्मवाचक कृदंत, करणवाचक कृदंत, भाववाचक कृदंत और क्रियावाचक कृदंत। अब देखते हैं, एक एक को देखते हैं। कर्तवाचक कृदंत ये क्या कहलाते हैं? ऐसे शब्द जो प्रत्यय से बना हुआ हो और उससे कर्ता का पता चले, मतलब ऐसा शब्द जिसके पीछे प्रत्यय जुड़ा हुआ हो और उससे किसी कर्ता का पता चले, तो ऐसे प्रत्यय कहलाते हैं कर्तवाचक कृदंत। जैसे उदाहरण के रूप में हम देखते हैं, उदाहरण देखिएगा, जैसे अक प्रत्यय लगा हुआ है, जैसे लेखक में अक प्रत्यय जुड़ा हुआ है, तो अक प्रत्यय जुड़ने से ये लेखक बना और लेखक शब्द किसका वाचक है? एक कर्ता का। जैसे गायक, नायक, पाठक, भुलक्कड़, घुमक्कड़, पियक्कड़ और आक से कौन सा बना? तैराक, लड़ाक। तो ये जो शब्द हमें क्या बता रहे हैं, इन शब्दों से हमें किसी कर्ता का बोध होता है, इसलिए हम क्या कहते हैं इन्हें? कर्तवाचक कृदंत। फिर है कर्मवाचक कृदंत। अब इसकी परिभाषा क्या है? जिन शब्दों में प्रत्यय लगने के बाद वह शब्द कर्म का बोध कराए, वह प्रत्यय कर्मवाचक कृदंत कहलाता है। मतलब किसी शब्द में कोई प्रत्यय लग जाए और उस प्रत्यय लगने के बाद वो शब्द एक कर्मवाचक हो जाए, मतलब कर्म का बोध हो उससे, तो वो कहलाते हैं कर्मवाचक कृदंत। जैसे हम देखते हैं औना, औना जो प्रत्यय है, औना प्रत्यय लगने से बिछौना, खिलौना, ना, सूंघना, पढ़ना, खाना, तो इनसे हमें किसी कर्म का पता चलता है, ठीक है, तो ये कहलाते हैं कर्मवाचक कृदंत। नेक्स्ट है करणवाचक कृदंत प्रत्यय। जब प्रत्यय शब्द के साथ लग जाते हैं और उन शब्दों से क्रिया के साधन, क्रिया का साधन क्या कहलाता है? करण। तो करण का बोध होता है तो हम क्या कहते हैं? करणवाचक कृदंत प्रत्यय। ठीक है, उदाहरण देख लेते हैं हम। जैसे आ प्रत्यय है तो भटका, भूला, झूला, ये सब क्या है?
ये इन शब्दों से क्या पता चल रहा है कि ये क्या है? करण है, मतलब क्रिया के साधन है। ई से रेती, फांसी, भारी, भुलाई, ये सब जो हैं ये करणवाचक कृदंत हैं। तो यहाँ पर आपको छोटी-छोटी सी बातें याद रखनी होंगी। तो करणवाचक कृदंत प्रत्यय क्या कहलाते हैं कि ऐसे प्रत्यय जो किसी शब्द के बाद में लग जाएं और फिर वो किसका काम करने लगे, करणवाचक, मतलब करण का बोध हो उससे शब्द से, तो वो कहलाते हैं करणवाचक कृदंत प्रत्यय। नेक्स्ट है भाववाचक कृदंत प्रत्यय। तो ऐसे प्रत्यय जो किसी शब्द के बाद में जुड़े और भाववाचक संज्ञा के रूप में बदल जाएं। किस संज्ञा के रूप में बदल जाए? भाववाचक संज्ञा के रूप में, तो वो क्या कहलाते हैं? भाववाचक कृदंत प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे उदाहरण देख लें, अन, तो अन जुड़ जाने से क्या हो जाएगा? लेखन, पठन, गमन, मनन, मिलन। फिर ती प्रत्यय जुड़ने से गति, रति, मति। फिर आ जुड़ने से जय, लेख, विचार, मार, लूट, तौल। तो ये शब्द क्या, किसका बोध कराते हैं हमें? भाववाचक संज्ञा का। नेक्स्ट है क्रियावाचक कृदंत प्रत्यय। ऐसे प्रत्यय जो किसी शब्द के बाद जुड़ने से क्रिया के होने का पता चले, क्रिया के होने का पता चले तो वो कहलाते हैं क्या? क्रियावाचक कृदंत प्रत्यय। जैसे ता प्रत्यय जुड़ने से डूबता, बहता, चलता। या प्रत्यय जुड़ने से खोया, बोया। आ प्रत्यय जुड़ने से सूखा, भूला, बैठा। तो देखो ये जो शब्द हैं जैसे डूबता, बहता, चलता, ये शब्द किसी क्रिया के होने का पता बता रहे हैं कि ये क्रिया हो रही है, तो इसलिए ये क्या कहलाते हैं? क्रियावाचक कृदंत प्रत्यय। फिर अब हम बात करते हैं तद्धित प्रत्यय की। तद्धित प्रत्यय क्या कहलाते हैं? जब संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण के अंत में, किसके अंत में? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण के अंत में प्रत्यय लगते हैं तो वे तद्धित प्रत्यय लगते हैं। जब किसी संज्ञा के अंत में, किसी सर्वनाम के अंत में, किसी विशेषण के अंत में कोई प्रत्यय लग जाए तो वो क्या कहलाता है? तद्धित प्रत्यय कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये। तद्धित प्रत्ययों से मिलकर जो शब्द बनते हैं वे शब्द तद्धितांत प्रत्यय कहलाते हैं। और जो कृत प्रत्यय से बनते थे वे क्या कहलाते हैं? कृदांत। और जो तद्धित प्रत्यय से जो शब्द बनते हैं वो क्या कहलाते हैं? तद्धितांत।
अब हम उसका उदाहरण देखते हैं। जैसे चतुर धन आई, चतुर धन आई, ठीक है, तो क्या बना ये? चतुराई। तो ऐसे शब्द जो हैं जो क्रिया, वो सॉरी संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण से जुड़े हों तो क्या कहलाते हैं? विशेषण से जुड़ जाए, विशेषण में जुड़ जाए और जुड़ने के बाद उसका अर्थ बदल दें तो वो क्या कहलाते हैं? तद्धित प्रत्यय। ये आप उदाहरण देख सकते हैं। तद्धित प्रत्यय के भेद की बात करें तो ये भी आठ प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? कर्तवाचक तद्धित प्रत्यय, भाववाचक तद्धित प्रत्यय, संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय, गणनावाचक तद्धित प्रत्यय, गुणवाचक, स्थानवाचक, सादृश्यवाचक और ऊनतावाचक तद्धित प्रत्यय। अब इनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। कृतवाचक तद्धित प्रत्यय क्या कहलाते हैं? ऐसे प्रत्यय जो शब्दों में जुड़ने के बाद शब्द को इस तरह परिवर्तित कर दें कि शब्द से कार्य करने वाले का बोध हो। अब कार्य करने वाला कौन कहलाता है? कर्ता। तो कर्ता का बोध हो तो यह क्या कहलाते हैं? कर्तवाचक तद्धित प्रत्यय। जैसे आर, आर शब्द जुड़ने, आर शब्द जुड़ने से क्या हो जाएगा? सुनार, लुहार, कहार, ठीक है। दार शब्द जोड़ने से समझदार, ईमानदार, दुकानदार। तो ये शब्द क्या बताते हैं कि जैसे कहार है, लुहार है, सुनार है, तो ये शब्द जो हैं ये किसी कर्ता का बोध कराते हैं, इसलिए ये क्या कहलाते हैं? कर्तवाचक तद्धित प्रत्यय। नेक्स्ट है भाववाचक तद्धित प्रत्यय। भाववाचक तद्धित प्रत्यय क्या कहलाते हैं? ऐसे प्रत्यय जो शब्द में लगने के बाद शब्द को भाववाचक में बदल दें, वे भाववाचक तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। इसमें प्रत्यय लगने की वजह से कहीं-कहीं पर आदि स्वर की वृद्धि भी हो जाया करती है। मतलब कहीं-कहीं अगर ये प्रत्यय लग जाएं, जो भाववाचक तद्धित प्रत्यय हैं, तो उनमें लगने से कहीं-कहीं जो पहले वाला शब्द होता है उसमें वृद्धि भी हो सकती है। मतलब जो जहां पर ये जुड़ रहा होता है उसके पहले का जो शब्द है उस शब्द में वृद्धि भी हो सकती है। जैसे आई है तो भलाई, बुराई, कठिनाई, चतुराई, ऊंचाई, और फिर पन जुड़ गया तो बचपन, लड़कपन, छुटपन, कालापन। ये सब क्या बता रहे हैं बताओ? ये किसी भाव को प्रकट करते हैं, तो इसलिए हो जाएंगे ये भाववाचक तद्धित प्रत्यय।
नेक्स्ट है संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय। ऐसे प्रत्यय जिनमें हमें किसी के बीच के संबंध का पता चले तो वे संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। उदाहरण के रूप में जैसे संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय के उदाहरण लिखे हुए हैं, लखनवी, ठीक है, ई जुड़ा हुआ है लास्ट में, ई प्रत्यय जुड़ा हुआ है और लखनवी जुड़ा हुआ है, मतलब ये लखनऊ का है। पंजाबी मतलब इसका संबंध कहाँ से है? पंजाब से। गुजराती मतलब इसका संबंध कहाँ से है? गुजरात से। बंगाली, बंगाली का बंगाल से। सिंधी मतलब सिंध से। तो इस प्रकार से जब कोई प्रत्यय जुड़े और संबंध बन जाए, उसका संबंध का पता चले, तो वो कहलाते हैं संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय। जैसे ईक तो शारीरिक, नैतिक, धार्मिक, आर्थिक, लौकिक, वार्षिक, ये क्या है? संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय है। नेक्स्ट है गणनावाचक तद्धित प्रत्यय। ऐसे प्रत्यय जो शब्द में लगने के बाद शब्द को संख्यावाची बना देते हैं, मतलब संख्या का बोध होने लगता है कि जी अगर कोई प्रत्यय बाद में लग जाए और फिर उससे किसी संख्या का बोध हो तो वो कहलाते हैं गणनावाचक तद्धित प्रत्यय। जैसे वां, वां एक प्रत्यय है और पांच के बाद लगा तो क्या हो जाएगा ये पांचवा, सात के बाद लगेगा तो सातवां, दस के बाद लगे, लगेगा तो दसवां, हरा तो एकहरा, दोहरा, तेहरा। तो ये शब्द किसी संख्या का बोध करा रहे हैं तो इसलिए हो जाएंगे ये गणनावाचक तद्धित प्रत्यय। नेक्स्ट है गुणवाचक तद्धित प्रत्यय। इसके पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। गुणवाचक तद्धित प्रत्यय, ऐसे प्रत्यय जो शब्द में लगने के बाद शब्द को गुणवाचक बना देते हैं, मतलब किसी गुण का बोध होता है, तो क्या कहलाते हैं वे? गुणवाचक तद्धित प्रत्यय। उदाहरण देखते हैं तो आ प्रत्यय लगने से बना भूखा, प्यासा, ठंडा, मीठा, इनसे किसी गुण का पता चल रहा है। एक शारीरिक, नागरिक, ऐतिहासिक, और इसके बाद शापित, पुष्पित, आनंदित, क्रोधित। तो ये शब्द के किसको व्यक्त कर रहे हैं? किसी गुण को व्यक्त कर रहे हैं, इसलिए यह गुणवाचक तद्धित प्रत्यय है। इसके बाद है स्थानवाचक तद्धित प्रत्यय। ऐसे प्रत्यय जिनमें हमें किसी स्थान का बोध हो, मतलब ऐसे प्रत्यय जो किसी शब्द में जुड़ जाएं और फिर किसी स्थान का बोध कराते हों तो स्थानवाचक तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे स्थानवाचक तद्धित प्रत्यय के उदाहरण हैं दिल्ली वाला, बनारस वाला, सूरत वाला, चाय वाला, ठीक है। और फिर है मुंबईया, नागपुरिया, जयपुरिया। तो ये शब्द क्या बता रहे हैं कि किसी स्थान का बोध करा रहे हैं। जैसे दिल्ली वाला तो दिल्ली का, बनारस वाला मतलब बनारस का, सूरत वाला मतलब सूरत का, चाय वाला मतलब चाय बेचने वाला, ठीक है, मतलब जहां चाय बेचती है वहां का। तो इस प्रकार से ये शब्द जो हैं क्या बता रहे हैं, किसी स्थान का बोध करा रहे हैं, इसलिए ये कहलाते हैं स्थानवाचक तद्धित प्रत्यय। फिर है सादृश्यवाचक तद्धित प्रत्यय। जिन प्रत्ययों को जुड़ने से बने हुए शब्दों में समानता का पता चले उन्हें कहते हैं सादृश्यवाचक तद्धित प्रत्यय, मतलब जिनमें किसी समानता का पता चले। जैसे उदाहरण देखते हैं, सात सा प्रत्यय जुड़ने से जैसे है पीला सा मतलब कोई नीला सा, काला सा, मतलब इसका अर्थ ये हुआ कि कोई वस्तु पीली सी है तो इसका मतलब है कि वो किसी के समान है, ठीक है। नीली है मतलब वो किसी के समान नीली है, काली है मतलब काल उस किसी के समान काली सी है। सुनहरा मतलब सुनहरा जो है ये बताएगा कि मान माना हमने कि ये वस्तु सुनहरी है तो इसका अर्थ है ये किसी वस्तु की जैसी सुनहरी होगी, ठीक है। तो ये कहलाते हैं सादृश्यवाचक तद्धित प्रत्यय। नेक्स्ट है ऊनतावाचक तद्धित प्रत्यय। ऊनतावाचक तद्धित प्रत्यय क्या कहलाते हैं? ऐसे प्रत्यय जिनमें हमें किसी वस्तु, व्यक्ति आदि की लघुता, प्रियता, हीनता आदि का बोध हो, वो कहलाते हैं ऊनतावाचक तद्धित प्रत्यय। तो उदाहरण देख लेते हैं, जैसे टोपी, कोटरी, टोकनी, ढोलकी। तो इनमें से हमें, जैसे ढोलक है शब्द, तो ढोलक जब हम बोलते हैं तो इससे हमें कुछ बड़ा समझ में आता है। जैसे हम ढोलकी बोलते हैं तो उसका हमें लघु रूप समझ में आता है ढोलकी का, ठीक है। तो इस प्रकार के जो शब्द होते हैं वो कहलाते हैं ऊनतावाचक तद्धित प्रत्यय। जैसे ओला, खटोला।